नमस्कार दोस्तों, बिहार में बाहुबली नेता आनंद मोहन सिंह की रिहाई हो चुकी है। और आनंद मोहन सिंह की रिहाई की अगर कोई आप वीडियो या फोटो सोशल मीडिया पर कहीं सर्च कर रहे हैं तो आपको मिलेगी नहीं, क्योंकि नीतीश कुमार ने पहले तो जेल मैनुअल में इनके लिए बदलाव किया, जेल के कानूनों को बदला गया और उसके बाद जब इनकी रिहाई का रास्ता साफ हो गया तो इन्हें दबे पांव जेल से बाहर निकाला गया। बिहार की सहरसा जेल में ये बंद थे और सहरसा से 15 किलोमीटर के दूर ही इनका गांव है पंचगछिया। तो सहरसा जेल से इन्हें किस समय निकाला जाएगा, कैसे निकाला जाएगा, इसकी किसी को कानो कान खबर नहीं थी। गुरुवार को यानी कि 27 अप्रैल को इनकी रिहाई होनी थी, इन्हें बाइज्जत बरी किया जाना था और सारे देश के मीडिया की नज़र इस पर थी। दिल्ली से कई मीडिया चैनल्स ने, सभी ने अपनी टीमें वहां पर भेज दी थी कि देखिए आनंद मोहन जब बाहर निकले जेल से, उनका इंटरव्यू कर लेना, बाइट ले लेना, ये कर लेना, वो कर लेना, फला कर लेना। अब चूंकि सरकारी कामकाज हैं वो 10-11 बजे के आसपास शुरू होते हैं, अगर हद से हद जल्दी भी की जाएगी तो 9 बजे दफ्तर शुरू हो जाएगा, तो 10-11 बजे तक रिहाई हो जाएगी। सबको यही उम्मीद थी कि सरकारी काम है, 10-11 बजे तक रिहाई होगी, हो सकता है दोपहर हो जाए, हो सकता है शाम भी हो जाए। सारे मीडिया के लोग सहरसा जेल पर पहुंचे हुए थे, तामझाम वहां पर हो चुका था। लेकिन जब वहां पर लोग पहुंचे तो पता लगा कि आनंद मोहन तो कब के निकल कर चले गए हैं। और जो सूत्र बता रहे हैं और जो अखबारों में कुछ खबर भी छपी है, इंडियन एक्सप्रेस ने आज दावा किया है कि आनंद मोहन सिंह को सवेरे 3 बजे ही रिहा कर दिया गया। हालांकि दैनिक भास्कर ने एक खबर चलाई है और उसने जेल के जो अधिकारी हैं उनसे इसको कंफर्म करने की कोशिश की तो उन्हें बताया गया कि नहीं साहब, सवा छह बजे हुई है रिहाई, यानी कि 3 बजे से सवा छह बजे के बीच उनके रिहाई की प्रक्रिया हुई और उनको चुपके से वहां से निकाल लिया गया। जेल के आसपास कहीं होर्डिंग, पोस्टर, बैनर, भीड़, जमावड़ा, ढोल, नगाड़ा, ताशा, फोटो, कैमरा कुछ नहीं था, किसी को कानो कान खबर नहीं हुई। अब तस्वीर बाद में कोई आ जाए, कोई किसी शख्स ने वहां से उनके निकलते हुए तस्वीर खींच ली हो या जेल के किसी स्टाफ ने तस्वीर खींच ली हो, बाद में वो वायरल होने लगे तो अलग बात है। अलबत्ता उनकी सोशल मीडिया पर कुछ तस्वीरें वो तो जरूर हैं जो अभी 2 दिन पहले वो अपनी पेरोल खत्म होने के बाद जब सहरसा जेल में दोबारा गए थे, अपने बेटे की सगाई करवाने के लिए आए थे बाहर। चेतन आनंद जो उनका बेटा आरजेडी यानी कि लालू की पार्टी का विधायक भी है, उसकी सगाई के में भाग लेने के लिए आए थे वहां, जिसमें सगाई में तेजस्वी यादव भी गए, नीतीश कुमार भी गए, BJP के कुछ नेता भी गए। तो उसकी रिहाई के उस उसके बाद वो तस्वीरें तो चल रही हैं कि जब आनंद मोहन सिंह ने दोबारा से सरेंडर किया और अपनी पेरोल खत्म होने के बाद जेल में गए, लेकिन बृहस्पतिवार को सुबह जब वो जेल से बाहर निकाले गए नीतीश कुमार की सरकार द्वारा विशेष सुरक्षा प्रबंधों के बीच, तो किसी को कानों कान खबर नहीं हुई। अब इसे लेकर तरह तरह की खबरें चल रही हैं। अब हम उन पर चर्चा शुरू करते हैं कि क्या क्या खबरें चल रही हैं। देखिए, उनका जो गांव है पंचगछिया, 12-13 किलोमीटर दूर है सहरसा से, जहां पर वो जेल में बंद थे। तो उनके गांव के लोगों को यह खबर हुई कि वो सीधे गांव आएंगे भैया जी रिहा होने के बाद, और यहां पर फिर उनका जोरदार स्वागत किया जाएगा। और बताया जाता है, जो खबर छपी है, इंडियन एक्सप्रेस ने एक स्टोरी छापी है आज, उसका दावा है कि शाम पांच बजे तक, बृहस्पतिवार की शाम पांच बजे तक उनके गांव के लोग इंतजार करते रहे, पलक पावड़े बिछाए कि हमारे भैया जी आएंगे, उनका हम स्वागत करेंगे, लेकिन वो तो कहीं और ही चले गए। कहां चले गए I don't know, मुझे नहीं पता। लेकिन जो खबरें आ रही हैं, किसी का यह कहना है कि वो यहां से सीधे पटना चले गए। कुछ लोगों का कहना है कि वो पटना से आज यानी कि फ्राइडे में देहरादून चले गए, कुछ पता नहीं है। उनका बेटा चेतन आनंद जरूर मीडिया के सामने आया, उसने मीडिया से बातचीत भी की। उन्होंने कहा, देखिए मैं सब लोगों का शुक्रिया अदा करने के लिए आया हूं और अपने पिताजी की तरफ से मैं सबका शुक्रिया अदा करता हूं, और आप सब लोगों को पता ही है कि कितनी सारी दिक्कतें हैं और हमारे घर में शादी का माहौल है, चेतन की शादी होने वाली है और तीन मई की शायद शादी है। तो उन्होंने कहा कि तीन मई के बाद हम लोग फिर से मिलेंगे। अब इसमें मामला उठने लगा है डीएम जी कृष्णैया का भी। आपको याद होगा कि जी कृष्णैया की 1994 में हत्या हुई थी, मॉब लिंचिंग हुई थी, और उस मॉब लिंचिंग की जो घटना हुई थी उसके ही आरोप में आनंद मोहन को उम्र कैद की सजा हुई थी। और जो उनके समर्थक बता रहे हैं, आनंद मोहन ने 15 साल 9 महीने 25 दिन जेल में गुजारे हैं पूरे के पूरे। और उनके लिए 5 दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे को डीएम जी कृष्णैया की हत्या हुई थी और 3 अक्टूबर 2007 को आनंद मोहन को और तीन अन्य लोगों को फांसी की सजा हुई थी। उनतीस लोगों को बरी किया गया था और कुछ को उम्र कैद हुई थी। फिर एक साल बाद लगभग 10 दिसंबर 2008 को हाई कोर्ट ने आनंद मोहन की फांसी को उम्र कैद में बदल दिया था। फिर 10 जुलाई 2012 को हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील हुई और सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के फैसले को सही बताया था। और 10 अप्रैल 2023 को जेन में, जेल मैनुअल से काम के दौरान सरकारी सेवक की हत्या का क्लॉज नीतीश कुमार ने हटवाया। एक क्लॉज होता है कि अगर आपने जेल के किसी, आपने अगर किसी सरकारी कर्मचारी की हत्या की है या हत्या के षड्यंत्र में शामिल है तो फिर आपकी सजा माफ नहीं हो सकती। इस क्लॉज को उनके लिए स्पेशली हटवाया गया और उसके बाद उनको रिहाया करवाया गया है। और तरह तरह की खबरें चल रही हैं। मैं तो देख रहा था कि जो उस समय डीएम थे गोपालगंज के जी कृष्णैया, जिनकी हत्या के मामले में इनको Jail हुई थी, उनका ड्राइवर है एक दीपक, उसका बयान भी लोग चला रहे हैं। और उसने कहा कि मैंने जब भीड़ ने हम लोगों को घेर लिया था, पाँच हज़ार लोगों की भीड़ ने, तो मैं बैक गियर में ही गाड़ी भगाकर अपनी एम्बेसडर कार थी, B H Q seven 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 उसका नंबर था, उसने कहा कि मैं बैक गियर में ही उसको भगा कर ले गया था। लेकिन डीएम साहब ने कहा कि यार तुम गाड़ी रोको, देखते हैं ये लोग क्या कहना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि अगर डीएम साहब का मैंने उस दिन कहा मान ना माना होता तो आज डीएम साहब जिंदा होते, लेकिन मैं गाड़ी बैक गियर में भगा रहा था और मैंने जब रोक दिया और भीड़ जैसे ही आई और भीड़ ने सारा कुछ काम तमाम कर दिया। अब टीवी चैनल्स वाले जी कृष्णैया की पत्नी हैं जो इस समय आंध्र प्रदेश में रहती हैं। आपको पता ही है कि जी कृष्णैया दलित परिवार से, गरीब परिवार से आते थे और उनकी पत्नी विडो वहाँ रहती हैं अपने दो बच्चों के साथ। एक बेटे की, बेटी की उनकी शायद शादी होगी, बेटे की शादी अभी हुई नहीं है। और मीडिया वाले उनके बयान लेने के लिए पहुंचे। उन्होंने कहा कि मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से अपील करूंगी, उनको चिट्ठी लिखूंगी हस्तक्षेप करने के लिए कि क्या एक सरकारी कर्मचारी का जो हत्यारा है, हत्या आरोपी है, क्या उसको इस तरह से रिहा कर दिया जाएगा कानून बदलाव कर? ये तो बहुत घोर अन्याय है। और इस मामले में जो आईएएस ऑफिसर्स की एसोसिएशन है दोस्तों, उन्होंने भी घोर विरोध इसका दर्ज कराया है कि ये गलत हो रहा है। नीतीश कुमार सब कुछ भूल गए हैं। 2024 और 2025 के चुनाव जीतने के लिए वो कुछ भी करने के लिए तैयार हैं। और देखिए आनंद मोहन जिनकी राजनीति की हम बात कर रहे हैं, इन्होंने जब अपनी राजनीति की शुरुआत की थी तो Lalu Prasad Yadav के अगेंस्ट की थी। जो जातीय आंदोलन, जातिवाद जो भड़का हुआ था पूरे बिहार में, उसके खिलाफ इन्होंने अपनी शुरू की थी। और इन्होंने आनंद मोहन ने बिहार पीपुल्स पार्टी बना ली थी और उस समय वो निर्विरोध जो अगड़ी जातियां होते हैं उनके नेता भी बन गए थे। और अगड़ी जातियों में आनंद मोहन की धमक कितनी है इसका अंदाजा इससे आप लगा सकते हैं कि 1996 में Jail में रहते ही आनंद मोहन ने शिवहर लोकसभा सीट से चुनाव लड़ा और जीता। दो साल बाद 98 में फिर चुनाव हुआ जब वाजपेयी जी की सरकार गिरी थी। लगातार दूसरी बार Jail में रहते हुए सांसद चुने गए और उन्हें बाहुबली के रूप में जाना जाता है और उन पर हत्या, लूट, अपहरण, फिरौती, दबंगई अनेकों मामले दर्ज हैं। लेकिन लगातार वो जीतते चले आ रहे हैं और राजनीति में उनका दबदबा बिल्कुल बरकरार है। 1990 में पहली बार विधायक बने थे महिषी से, महिषी सीट है जो। 1996 में समता पार्टी के टिकट पर शिवहर से लोकसभा चुनाव जीता समता पार्टी, नीतीश कुमार की जो पार्टी, जो जॉर्ज फर्नांडीज वाली पार्टी, जिसमें दोनों साथ रहे, संस्थापक सदस्य थे आनंद मोहन और ये इस दोनों लोग इसमें मिलकर। 1998 लोकसभा चुनाव में राष्ट्रीय जनता पार्टी के टिकट पर शिवहर से चुनाव जीते 1999 में और 2004 में भी शिवहर से लड़े, लेकिन दोनों ही बार हार गए। इनकी पत्नी लवली आनंद भी इनके स्थान पर सांसद रही और इनका बेटा इस समय लालू की पार्टी का विधायक है। तो आप समझिए राजनीति कहां से कहां जा रही है। राजपूतों के वोट लेने के लिए तेजस्वी यादव दबाव बना रहे हैं नीतीश कुमार पर कि इनकी रिहाई करवाइए, इनके लिए Jail के कानूनों में बदलाव किया जाता है, इनकी रिहाई कराई जाती है। और राजपूतों के वोट लेने के लिए तमाम कोशिशें हो रही हैं। BJP ने इसका विरोध जताया है, अमित मालवीय और कई नेताओं ने, सुशील मोदी ने भी इसका विरोध जताया, लेकिन BJP इस पर उतनी एग्रेसिव नहीं दिख रही। BJP BJP को भी कहीं ना कहीं आशंका है कि कहीं ऐसा ना हो कि राजपूत हमसे नाराज हो जाएं और राजपूतों के वोट हमें ना मिले। बिहार में जातीय जो मामला है वो सब कुछ फेल कर देता है। दूसरी ओर आप सब लोग जानते ही हैं कि आरजेडी के जो नेता हैं वो इस समय आनंद मोहन के साथ खड़े हुए हैं। हालांकि कभी आरजेडी के नेता Lalu Prasad Yadav के लिए के खिलाफ आनंद मोहन कभी खड़े हुए थे, लेकिन आज सब साथ हैं, सत्ता सब मिल बांट के खा पी रहे हैं। तो इस समय उनका तर्क है आरजेडी का कि साहब 26 और लोग भी रिहा हुए हैं, यानी कि जो ये कानून बदला गया है इससे 27 लोगों को और भी फायदा हुआ है। लेकिन सब लोग जानते हैं कि इसका मेन फायदा यही था कि राजपूत वोट लेने के लिए आनंद मोहन सिंह को बाहर लाया जाए और जहां इलाके में उनका प्रभाव है वहां उनसे प्रचार करवाया जाए या उनके बाहर आने का एक इम्पैक्ट हो कि राजपूत कम्युनिटी नीतीश कुमार और Lalu Prasad Yadav की पार्टी के साथ जाए। और एक खबर बता दूं और आपको कि लगभग आठ नौ महीने के बाद Lalu Prasad Yadav भी आज पटना पहुंच रहे हैं या शायद पहुंच गए होंगे। वो अपनी बेटी यहाँ मीसा भारती जो राज्यसभा की सांसद हैं उनके घर पर रह रहे थे। आपको पता होगा कि उनका किडनी ट्रांसप्लांट हुआ था सिंगापुर में, वहां से उन्हें दिल्ली लाया गया था और कई महीने से वो यहाँ पर स्वास्थ्य लाभ कर रहे थे, डॉक्टरों की निगरानी में थे। अब उन्हें ट्रैवल करने की आज़ादी मिली है तो आज वो पटना पहुंचे हैं। यानी कि अब सब लोग पटना पहुंच चुके हैं, आनंद मोहन भी पहुंच चुके हैं, नीतीश भी पहुंच चुके हैं, लालू भी पहुंच चुके हैं, तेजस्वी पहले से हैं। तो यानी कि अब 2024 के लिए बिहार में एक बार फिर वही कुचक्र होने जा रहा है। जाति जात बिरादरी के नाम पर लोगों को बांटो, क्रिमिनल्स को साथ लो, आपराधिक प्रवृत्ति के लोगों को टिकट दो और चुनाव जीत लो। लेकिन क्या बिहार की जनता हमेशा ऐसे ही चुनाव में वोटिंग करती रहेगी? क्या बिहार की जनता नहीं चाहती कि अपराध का और पिछड़ेपन का और गरीबी का जो ठप्पा लगा हुआ है बिहार पर वो उसी तरह से हट जाए जैसे कि पड़ोसी राज्य उत्तर प्रदेश से हटा है, योगी आदित्यनाथ ने हटाया है। आज योगी आदित्यनाथ की पुलिस की चारों ओर तारीफ होती है, कानून व्यवस्था की चारों ओर तारीफ होती है। सत्रह में तो चुनाव योगी आदित्यनाथ के नाम पर नहीं जीता गया, लेकिन 2022 का जो विधानसभा चुनाव हुआ है योगी आदित्यनाथ के नाम पर जीता गया। योगी आदित्यनाथ के लॉ एंड ऑर्डर के नाम पर लोगों ने वोटिंग किया। लेकिन क्या बिहार के लोग लॉ एंड ऑर्डर के नाम पर वोटिंग चाहते हैं या फिर जात बिरादरी के नाम पर वो इसी तरह से बटे रहेंगे? ये एक बहुत बड़ा सवाल है। ये वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बताइएगा और बाकी जानकारियां भी आपको मैं शेयर करता ही रहता हूं समय समय पर। और अगर ये चैनल अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन के लिए Bell Icon प्रेस कर लीजिए। और देखिए सबसे बड़ी बात जो है, एक बार फिर आपको बता दूं कि अतीक अहमद वाला जो मामला हुआ है, जिस तरीके से पब्लिक प्लेस में उसको मार दिया गया, मुझे लगता है कि आनंद मोहन के जो समर्थक थे या उनके लोग जो थे उन्हें भी आशंका थी कि कहीं कोई ऐसी घटना ना हो जाए और इसी घट, इस तरह की घटना को अवॉइड करने के लिए उनकी रिहाई को लो प्रोफाइल रखा गया। लेकिन समय आएगा तो मीडिया के सामने भी आएंगे आनंद मोहन, सब लोग उनसे बात भी कर सकेंगे। कुछ मीडिया के लोगों ने तो भी उनसे जब वो पैरोल पर बाहर आए थे उनसे बात की भी थी। तो सब चीज़ें स्पष्ट हो जाएंगी और इसके पीछे की राजनीति भी आप लोग समझ जाएंगे। आपसे बात होती रहेगी, तब तक के लिए नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए Bell Icon को प्रेस करें।